Team India ने हैदराबाद में इतिहास रच दिया है, गाड़ दिया है झंडे, निचोड़ के रख दिया है बांग्लादेशी गेंदबाजों को। जो भी बल्लेबाज आया है आज सबने मिलकर बांग्लादेशी गेंदबाजों को जबरदस्त तरीके से धोया है। दो सौ संतानवे रन छह विकेट के नुकसान पर भारतीय टीम सिर्फ और सिर्फ बीस ओवर में, आमतौर पे देखा करते थे कि पचास ओवर में दो सौ संतानवे रन बनते हैं, लेकिन क्रिकेट बहुत आगे जा चुका है। मॉडर्न डे क्रिकेट किसे कहते हैं, ये टीम इंडिया वर्ल्ड क्रिकेट को सिखाने लगी है। इंग्लैंड वालों ने बैजबॉल का हल्ला जरूर मचाया था, लेकिन उसको सही तरीके से अगर कोई भुना रहा है तो वह है टीम इंडिया के नए लड़ाके। राजस्थान के रजवाड़े के कप्तान Sanju Samson ने आज क्या लाजवाब बल्लेबाजी की है। सैंतालीस गेंदों पर एक सौ ग्यारह रन की पारी खेली, ग्यारह चौका और आठ शानदार छक्के आज Sanju Samson के बल्ले से निकले हैं। इतना ही नहीं, सिर्फ और सिर्फ चालीस गेंदों का सहारा लिया और नौ चौके आठ छक्कों की मदद से Sanju Samson ने अपने टी ट्वेंटी करियर का पहला शतक भी लगा दिया है। Sanju Samson यहीं पर थमने वाले नहीं थे और अगली सात गेंदों में उन्होंने एक सौ ग्यारह रन टोटल सैंतालीस गेंदों में बनाकर पवेलियन लौटे। तब तक ग्यारह चौके और आठ छक्के दो सौ छत्तीस के स्ट्राइक रेट से लगा चुके थे। भारतीय टीम ने हाईएस्ट टी ट्वेंटी टोटल का रिकॉर्ड, वर्ल्ड रिकॉर्ड बना लिया है, वो भी टेस्ट प्लेइंग नेशन के दरमियान। मैं आपको बता दूं कि हालांकि सबसे ज्यादा रन बनाने का रिकॉर्ड नेपाल का है, लेकिन नेपाल की टीम जो है टेस्ट क्रिकेट नहीं खेलती है। मैं बात कर रहा हूं टेस्ट प्लेइंग नेशन का, वो टीमें जो टेस्ट क्रिकेट खेलती है उसमें भारतीय टीम ने सबसे ज्यादा रन बनाने का रिकॉर्ड टी ट्वेंटी में दर्ज करवा लिया है। इसके अलावा Suryakumar yadav भारत के कप्तान साहब पैंतीस गेंदों का सामना किया, पचहत्तर रन की पारी खेली, आठ चौके और पांच शानदार छक्के Suryakumar yadav के बल्ले से निकले। चौथे नंबर पे Riyan Parag को भेजा गया। लगा कि आज Riyan Parag जो है वो फिनिशर की भूमिका अदा करेंगे। अरे भाई बिल्कुल सही लगा था, Riyan Parag आए और तेरह बॉल में चौंतीस रन बना के गया है बंदा। एक चौका चार छक्का दो सौ बासठ का स्ट्राइक रेट आज Riyan Parag का रहा है, जबकि Hardik Pandya ऐसे मानो बल्लेबाजी कर रहे थे जैसे नताशा स्तानकोविच और एलविश यादव की उन्होंने तस्वीर आज सोशल मीडिया पे देख ली होगी। बांग्लादेश के गेंदबाज सामने मिल गए और उसको नताशा स्तानकोविच समझ के धोने लगे। ऐसा धोया कि अठारह गेंदों पे सैंतालीस रन बना दिए, चार चौके और चार शानदार छक्के, दो सौ इकसठ का इसका भी स्ट्राइक रेट रहा। रिंकू सिंह की बात करें, चार गेंद आठ रन एक छक्का लगाया, 200 का स्ट्राइक रेट इसका भी रहा, जबकि वॉशिंगटन सुंदर ने सिर्फ और सिर्फ एक गेंदों का सामना किया, एक रन बनाए और आउट नहीं हुए, नॉट आउट होकर पवेलियन लौटे। ओवर ही खत्म हो गया सिर्फ और सिर्फ तीन रन से। भारतीय टीम जो है इतिहास रचने से आज चुक गई है। कोई बात नहीं, आगे कभी ना कभी बन ही जाएगा, आज नहीं तो कल। अगर बांग्लादेशी गेंदबाजों का हाल देखें तो एकदम चिथड़े उड़ा के रख दिए हैं इनके। मेहदी हसन ने गेंदबाजी की, चार ओवर में 45 रन। तस्कीन अहमद चार ओवर में इक्यावन रन, एक विकेट लिया। तंजीम शाकिब ने चार ओवर में छियासठ रन दिया और तीन विकेट हासिल किए। मुस्तफिजुर रहमान ने चार ओवर में 52 रन। Bangladesh के लगभग में सब के सब गेंदबाजों ने अर्धशतक तो आज बनाया ही बनाया है। तो कुल मिला के आज तबाही पर तबाही हुई है और भारतीय टीम के बल्लेबाजों ने, रोहित शर्मा और विराट कोहली भले ही टेस्ट टी ट्वेंटी क्रिकेट से संन्यास ले लिए हो, लेकिन उन्होंने जो दिया है, जो इंटेंट जिसको बात करते हैं, वो हमारे अब नए जनरेशन के लड़के, ये जो जेन जी वाले हैं, उसको लेकर चल रहे हैं और क्रिकेट को आगे बढ़ा रहे हैं। Sanju Samson ने अपनी इनिंग के दौरान कई बड़े रिकॉर्ड बनाए, जैसे कि पहले विकेट कीपर बल्लेबाज बने वो भारत के जिन्होंने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में शतक लगाने का कारनामा किया। इसके अलावा रिशाद हुसैन नाम करके एक गेंदबाज हैं, उनकी ओवर में पहली गेंद, दसवां ओवर, पहली गेंद कोई रन नहीं बना, लेकिन अगली पांच गेंदों पे Sanju Samson ने बुखार लगा के मारा है, मार मार के भूसा भर दिया। टोटल पांच छक्के लगातार आज Sanju Samson ने रिशाद हुसैन की ओवर में लगाए। अगर वो पहले बॉल पे छक्का लग जाता तो क्या पता था आज Sanju Samson छह गेंदों पे छह छक्के लगाने वाले भारतीय बल्लेबाज भी बन सकते थे। कुल मिलाकर आज कार्नेज आया है, तूफान आया है, त्राहिमाम त्राहिमाम कर दिया हैदराबाद में। और Sanju Samson, Suryakumar yadav इस तरीके से बल्लेबाजी कर रहे थे मानो वो दर्शकों से यह कहना चाह रहे हो कि अतापी और वतापी दो भाई थे, वो भाई दरअसल में हम ही थे और आज हैदराबाद में तबाही लाना भी हमारा ही काम था, क्योंकि Sanju Samson, Suryakumar yadav हमारा नाम है। क्या गजब की बल्लेबाजी हुई है। कई लोगों के पेट में दर्द भी हो रहा होगा कि भाई हाईवे पिच है, हाईवे पिच हर जगह रहती है, मोस्टली जगह पे रहती है कोई ना कोई कंट्री में, लेकिन होम कंडीशंस का फायदा उठा के और इस तरीके से रन बनाना हर किसी के बस की बात नहीं होती है। आपको मैच जीतना पड़ता है, चाहे वो हाईवे पे जीते या पाउडर वाली पिच पे जीते या ग्रीन विकेट पे जीते या कहीं भी जीते, लेकिन जीतना बहुत ज्यादा जरूरी है। दो सौ रन टी ट्वेंटी क्रिकेट इतिहास में किसी भी टेस्ट प्लेइंग नेशन के द्वारा आज तक नहीं बना था। एक बार फिर से कान खोल के साफ कर लीजिए और सुनिए, आज तक कभी भी टी ट्वेंटी क्रिकेट में दो सौ सत्तानवे रन नहीं बना, कभी भी नहीं बना किसी भी टेस्ट प्लेइंग नेशन के द्वारा। तो आज Sanju Samson ने न सिर्फ दिल जीतने वाला काम किया है, बल्कि बीसीसीआई के सेलेक्टर को भी बोल दिया कि आप हमें इग्नोर किया करते थे, अब से इग्नोर मत कीजिएगा, हमारी तरफ देखिएगा, क्योंकि हम हैं वो बंदे जो आगे इंडियन क्रिकेट को लेके जा सकते हैं और काम भी कर सकते हैं। सल्यूट है भाई, आज भारत के सारे के सारे बल्लेबाजों ने ऐसे बल्लेबाजी की है मानो हर गेंद फ्री हिट हो और आ रहे थे, लगा रहे थे छक्के पे छक्के। टोटल 22 छक्के मारे हैं भारतीय टीम ने आज मिलकर, और यह भी भारत के द्वारा वर्ल्ड रिकॉर्ड बन गया। इससे पहले 21 छक्के का रिकॉर्ड था भारत ने दो सौ, दो हज़ार सत्रह में उन्होंने 21 छक्के मारे थे, लेकिन आज Team India ने अपने इस रिकॉर्ड को सुधारा। 7 साल के बाद टोटल 22 छक्के एक पारी के दौरान Team India के लगे हैं। तो भाई Team India के जितने फैंस हैं, दुर्गा पूजा की आप सभी को शुभकामनाएं। इससे ज्यादा बेहतर और क्रिकेट क्या हो सकता था, इससे ज्यादा मजा आपको दुर्गा पूजा में क्या ही और मिल सकता था। आप चाहे मेला में जाके कितना भी गुलाब जामुन और जलेबी खा लीजिए, लेकिन अगर आपने ये हाईलाइट या ये फिर मैच आपने मिस कर दिया तो समझिए कि मेले में खाने वाले जलेबी से भी कहीं ज्यादा मजेदार ये मुकाबला है, ये इनिंग्स थी। तो मेरे ख्याल से अगर आप मेला से लौटेंगे तो जरूर इस मैच की हाईलाइट देख लीजिएगा, क्योंकि हमने तो लाइव मैच देखा है, मेला हम नहीं गए, क्योंकि यहां पे दरअसल असली मेला चल रहा था, छक्कों का मेला चल रहा था, चौकों का मेला चल रहा था, और इतने ज्यादा छक्के और चौके लगे हैं कि Bangladesh के गेंदबाज आगे Bangladesh जाके वो कम से कम एक महीने बेड से उठ नहीं पाएंगे। दरअसल इस वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद।